यह है मावनो माइक्रोफोन मॉडल नंबर है A.U.P.M.461S यह आता है एंडर 3,000 रुपीस में इस माइक की आडियो रेकोडिंग आप सुन सकते हो नमस्ते मैं हों की तौर मेरी चर्म आपका स्वागत है नमस्ते मैं हों की तौर मेरी चर्म आपका स्वागत है माइक्रोफोन में गैन प्लस और माइनस का भी आप्शन है इससे माइक की सेंसिटिविटी कम ज़्यदा होती है अब ही मैं आडियो रेकोडिंग टेस्ट कता हूँ विद फैन ओन नमस्ते मैं हूँ अंकी तौर मेरी चर्म आपका स्वागत है तो अभी मैं फैन ओन के साथ आडियो रेकोडिंग कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं ऐसे कुछ आडियो आ रहा है रेकोडिंग में लो हलो हलो एंड गेन को भी कम ज़्यादा करके देखता हूँ तो यह मीडियम पर है और गेन को सबसे कम पर रखता है अभी अभी सबसे ज़्यादा गेन को कर देता हूँ तो फैन नाइस ऐसे कुछ आती है अभी वापस से मीडियम पर कर देता हूँ तो यह सा कुछ आता है वो बैग्राउंड नॉइस आडियो रेकोर्डिंग कमपरिजन करके देखता हूँ विथ हंडर्ड रूपीस लोकल माइक नवस्ते मैं हूँ अंकी तार में चल मापका स्वागत है तो अभी मैं आडियो रेकोर्डिंग कर रहा हूँ विथ हंडर्ड रूपीस लोकल माइक नवस्ते मैं हूँ अंकी तार में चल मापका स्वागत है तो अभी जो आप आडियो सुन रहे हैं वो है माउना कंडेंसर माइक्रोफोन से नवस्ते मैं हूँ अंकी तार में चल मापका स्वागत है नमस्ते मैं हूं, अंकी तो और मेरे जल मापका स्वागत है. तो अभी मैं audio recording कररा हूं, boy SAY M1 mic से अप सुन सकते हैं ऐसे कुछ आवाज आ रही है boy Tory gdyby allowing make नमस्ते मैं हूं, Armstrong मेरे जल मापका स्वागत है तो अभी जो आप audio सुन रहे हैं वो है mono-condenser microphone से नमस्ते मैं हूँ अंकी तो और में इस चैनल में आपका स्वागत है तो अभी मैं आडियो रेकोडिंग कर रहा हूँ बोया M1 माइक से एंड कनेक्शन के लिए USB A to USB Mini B दिया है एंड माइक्रोफोन इसले स्टेंड में माउंट हो जादा है तो ओरल काफी अच्छा है माइक बेजिक या फिर हाई क्वालिटी ओडियो रेकोडिंग के लिए या फिर आप पॉड़कास्ट या फिर वाइस आवर के लिए भी इस माइक को कंसिडर कर सकते हो